एक बार एक जंगल में एक तोता रहता था जिसका नाम था बगबग बगबग को बात को बढ़ा चड़ा कर कहने की बुरी आगत थी पता है तुमें? आज मैंने क्या खाया? सच में बहुत बढ़ी हदावत थी बहुत सारे मिठाईया और फॉल और बहुत सारा खाना बहुत बड़ी पार्टी थी वो सच में? कहाँ पर? वो अमीर आत्मी के घर पर मैंने बताया था ना? वो बहुत अच्छा है मुझे मेहंगे तोफे देता है इतना मत भेको बगबग इस चिडिया को बेवाकूफ मत बनाओ मेरे तुम्हे सुखी मिर्ची खाते हुए देखा था तुम इसी पेर पर बैठकर खा रहे थे पता है तुम्हे मेरे पास तुम जैसो के लिए वप्त रही है मुझे एक और दावत के लिए जाना है चलता हूँ हाँ उसकी बात मत सुनो वो जूटा था पर बगबग में खुद को नहीं बतला वो ऐसे ही बिंगे माता रहा पता है मैं एक बार एगल से भी उचा उड़ा था शेर मुझे प्रिधा मंत्री बनाना चाहता था पर मैंने मना कर दिया मेरे पास बहुत सारा ख़जाना दबा हुआ है मैं यह पूरा जंगल खरीच सकता हूँ कोयल एक बार मुझे कहा कि मैं उससे बहतर गाता हूँ एक दिन एक कबूतर उस तरफ आया ओ तुम कितनी सुन्दर पक्षी हो कौन हो तुम शुक्रिया मैं कबूतर हूँ मैं गुल ढून रहा हूँ कोयल देखो हमारे यहां कौन आया है कितना सुन्दर महमान है ना कितना प्लार पक्षी है कितना सुन्दर दिखता है शाही पक्षी लगता है यह कौन है ओ तुम बगबग हो ना हाँ मैं ही हूँ तो तुमने मेरे बारे में सुना है हाँ दरसल देखा तुम सभी ने मेरा कितना नाम है बलकि भाहर वालो डे भी मेरे बारे में सुना है कबूतर जानते हो मैं बहुत सारे देश कूम चुका हूँ हाँ पर मुझे एक बार ब्यूटी प्राइस भी मिला था अच्छी बात है पर मेरी बात तो मैं बहुत ही अमीर पक्षी हूँ मालू है इस जंगल में सबसे अमीर तुम सुनो तो वापस आजाओ वापस आजाओ ये सही नहीं है इसके पास पहले सही सब कुछ है ओ ये क्या कहना चाहते है यही मैं तुम्हें कबसे बताने की कोशिश कर रहा हूँ पर मेरे पास कुछ नहीं है अब जाने मी दो, मैं अब चलता हूँ आहाहाहाहा ऐसा ही होता है जब दिंगे मारते है तो देखा बच्चो जूट मन भूलो क्या पता कोई कहीं पर भी सुन रहा हो तो जब देखते हैं कि जुटियों में हम परिस जा सकते हैं कि नहीं